नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। दर्शकों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए आवश्यक और महत्वपूर्ण हो सकता है। हम लोग बात करने वाले हैं स्वप्न शास्त्र के बारे में। दर्शकों, सपने में अगर आपने बैल को देखा है तो सपने में बैल को देखना क्या अच्छा है या बुरा है? इस सपने के बाद आपके जीवन में क्या परिवर्तन होगा, क्या कोई फायदा होगा, नुकसान होगा, या आपके जीवन में क्या होने वाला है? सवाल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा, तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना है। लेकिन उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, सपने में अगर आप बैल को देखते हैं या फिर सपने में अगर आप नंदी भगवान को देखते हैं तो इस सपने का जो अर्थ होता है वो बहुत ज़्यादा शुभ और अच्छा होता है। इस सपने के बाद आपके जीवन में बहुत ज़्यादा परिवर्तन होगा, बहुत ज़्यादा बदलाव होगा और हर एक परिवर्तन, हर एक बदलाव आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। हर एक बदलाव से आपको लाभ मिलेगा। अगर आपके जीवन में कोई परेशानी थी, कोई समस्या थी, अगर आपके जीवन में समय का साथ, भाग्य का सपोर्ट आपको नहीं मिल रहा था, आपका समय आपका साथ नहीं दे रहा था और अगर आप सफल नहीं हो रहे थे तो आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है। इस सपने के बाद आपके जीवन में समय का साथ मिलेगा, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा और आपके जीवन में जो परेशानियां होंगी, जो समस्याएं होंगी, उसका अंत अपने आप हो जाएगा। मित्रों, हो सकता है तो आप कहीं नौकरी करते होंगे, आप कहीं जॉब करते होंगे और अगर नौकरी के क्षेत्र में आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा था, नौकरी के क्षेत्र में अगर आपको समस्या का सामना करना पड़ रहा था तो आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है। इस सपने के बाद समय का साथ मिलेगा, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा और नौकरी के क्षेत्र में जो परेशानियां होंगी उसका अंत अपने आप हो जाएगा। मित्रों, अगर इस सपने से पहले आपके घर का माहौल खराब था, आपके परिवार का वातावरण अच्छा नहीं था, घर में शांति का अभाव था, घर के लोग अगर तनाव में थे तो आपको चिंता नहीं करना है। इस सपने के बाद घर का जो माहौल होगा वो बहुत शांतिपूर्ण हो जाएगा। घर के सभी लोग एक दूसरे का सम्मान करेंगे, एक दूसरे की बातों को सुनेंगे और ऐसे वक्त में आपका जो पारिवारिक जीवन होगा वो बहुत ज़्यादा मधुर और अच्छा हो जाएगा। मित्रों, आप में से जो भी लोग प्रेम संबंध में होंगे और अगर इस सपने से पहले आपका प्रेम संबंध अच्छा नहीं था, प्रेम संबंध में अगर आपको परेशानी का सामना करना पड़ रहा था, छोटी मोटी बातों पर अगर तनाव पैदा हो जाता था, तो फिर आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है।
इस सपने के बाद आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत होगा और जो परेशानियां होंगी वो अपने आप समाप्त हो जाएगी। दर्शकों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी। अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को आपको हर जगह शेयर कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। श्री राधे।